हेलो गार्डनर्स, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मेरे एडेनियम प्लांट में सीड पॉड बन आए हैं। जी हाँ, ये एडेनियम के सीड पॉड है। वैसे तो विंटर एडेनियम का डोरमेंसी पीरियड होता है, लेकिन मेरे प्लांट में सारे विंटर भर ढेरों फ्लावरिंग हुई है और उसी का रिजल्ट ये सीड पॉड है। आप लोग देख रहे होंगे कि मैंने दोनों सीड पॉट को थ्रेड से बांध दिया है। इसे थ्रेड से बांधने का कारण ये है कि जब ये सीड पॉड मैच्योर हो जाते हैं तो ये बीज से ओपन हो जाते हैं और इनके सारे सीड हल्के होने के कारण उड़कर इधर उधर चले जाते हैं। तो आप इन्हें थ्रेड से या रबड़ बैंड से या कैरी बैग से इस तरीके से सिक्योर कर लें। अब आप देखिए ये सीड मैच्योर हो गए हैं तो ये किस तरीके से ओपन हो गए हैं, ये देखिए। यदि हम इसे बांधे नहीं होते तो सारे सीड इधर उधर चले जाते। और ये वाला तो देखिए कितना ज़्यादा ओपन हो गया है और जो आपको ये लकड़ी लकड़ी जैसे दिख रहा है ये इसका सीड पॉड है, तो सीड है। तो इनमें इस तरीके से रेसे लगे होते हैं और इन्हीं रेसों के कारण इनके सीड हल्के हो जाते हैं और उड़कर इधर उधर चले जाते हैं। तो यदि हम इन्हें टाइमली सिक्योर नहीं करते तो हमारे सारे सीड उड़ जाते और जो हम थ्री मंथ से वेट कर रहे थे कि हमें एडेनियम के ढेर सारे सीड मिलेंगे, हमारा सारा इंतज़ार बेकार चला जाता। अब मैं इन्हें कट कर लेती हूँ। मैंने इन्हें कट करके नीचे ले आया है। देखिए ये वाला तो इतना ज़्यादा ओपन हो गया है कि इससे सारे सीड बाहर निकल के आ रहे हैं। इनके सीड में इस तरीके से दोनों साइड रेसे रेसे होते हैं और इन्हीं रेशों के कारण इनके सीड हल्के हो जाते हैं और ये उड़कर चले जाते हैं। तो अब हम इनके रेसे को हटा लेंगे। ये बिल्कुल लकड़ी की तरह लग रहा है ना, तो इनके सीड ऐसे लकड़ी की तरीके से होते हैं। मैं सारे सीड में से इन रेसों को निकाल लूँगी क्योंकि इन रेसों का कोई काम नहीं है। तो मैं सारे सीड में से रेसे को अलग कर लेती हूँ। ये देखिए, ये मैंने रेसों को अलग कर लिया है। मैंने इन्हें काउंट किया तो एक सीड पॉड में से 80 सीड निकले थे, यानी ये सारे सीड 250 के अराउंड है। हमें एक ही फ्लावर से 250 सीड मिल गए हैं। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम कितने ज़्यादा प्लांट बना सकते हैं। अब मैं इन सीड को तीन से चार दिन के लिए शेडी प्लेस पे थोड़ा ड्राई होने के लिए रख दूंगी। उसके बाद मैं कुछ सीड को सेव कर लूँगी और कुछ सीड को ग्रो भी करूँगी। ये देखिए थोड़ी सी हवा में ये कैसे उड़ रहे हैं और कितने खूबसूरत लग रहे हैं इनके रेसे।
इन्हें उड़ाने में बड़ा मज़ा आता है। मैं आपको एडेनियम के सीड लगाना दूसरे वीडियो में बताऊंगी, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो आप मेरे चैनल को कंटिन्यू वॉच करते रहिए, फिर हम एडेनियम के सीड ग्रो करेंगे। तो यदि आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए। आइए हम सब मिलके प्रकृति को बचाएं, एक कदम ज़िंदगी की ओर बढ़ाएं।